नमस्कार दोस्तों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आपकी जिंदगी खत्म करना चाहती है इश नाम की ओरत दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इश के एक एक पोल खुलने वाले हैं कि आखिर क्यों या ओरत आपके पीछे लगी है और कितने शालों से आपके पीछे लगी है इनको कौन-कौन शात दे रहा है और आखिर ये क्यों आपको खत्म करना चाहता है दोस्तों शारी बातें आज के इस वीडियो में बताएंगे दोस्तों इनसे महत्पुन बात कि इसे आप इनसे बच सकते हैं कौन से उपाय आपको कर करना चाहिए ताकि इस दुष्ट आत्मा शे आपको मुक्ति प्राप्त हो जाए जियां दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि आज कई है वीडियो आप शिवी के लिए बहुत ही महत्पुन है भले ही थोड़ा शक गंभीत लगे लेकिन दोस्तों इस वीडियो में जो बात हम बदाने वाले हैं अगर आप इन्हें एक एक करके शुनेंगे ध्यान में शमझेंगे तो दोस्तों हम आप शिवी को याची दावी के इस शाहत कहते हैं कि आज के बाल से आप शिवी की जुनकाल में कोई भी प्रेशाई नहीं आएंगी और शिवलताएं आपके कदम सुन में वाली है जहां में जाएंगे आपको शमान प्राप्त होगा काम्याबी की प्राप्ति होगी वशाब इस वीडियों को एक बार अंतर तक ध्यांश दिखिएगा जियां दोस्तों यही एक औरत है जिनका नचर आपके घर परिवारफर लगा है जिनके कारण आप अपने ज मश्याओं से जुझ रहे हैं तिनी शारी परिशानिया एक ना एक परिशानिया आप शिवी के जुनकाल में आते ही रहती है दोस्तों एक परिशानिया आपके जुनकाल में खत्म हो जाती है दोस्तों एक और नई परिशानिया आप शिवी के जुनकाल में आ जाती है दोस्त दोस्तों एक शाथ और लगादार आपके ही उपर दोस्तों सब्द लोग तो यहां पर ठीक ही चल रहे हैं लेकिन दोस्तों आप दिन रात मेहनत करते हैं शब कारेष करते हैं तो दोसाओं लाष्ट में देखते हैं कि वाकटार्व अशफल हो गया है और आपेने जुनकाल में लगतार प्रिशान नहीं चल रहे हैं। दोस्तों निश्पी का जड़ यही है। दोस्तों आप शिबी के जुनकाल के शबशे बड़ा दुश्मन बश एकी यह औरत है। जी हैं दोस्तों आजिके इस वीडियो में हम आप शिबी को उश्य औरत के बारे में बताने वाले हैं दोस्तों उश्य औरत ने आप शिबी के जुनकाल में क्या किया है वो भी बताने वाले हैं और दोस्तों उश्य आपको मुक्ति केशे पाना है दोसों उनके बारे में हम आपको जड़शी बताने वाले हैं अजिये दोसों इशार नहीं कि दोसों आपको एक दो ही बात बता दी जिये दोसों पूरे जड़शी आपको केशे शबिश मश्याओं से मुक्तिपाना है जे दोसों उन शबी के बारे में बात करने वाले शरुपरतम दोसों वीडियो को शुरू करने शिपले मा भद्रकाली का नाम लेकर वीडियो को शुरू करते हैं मा भद्रकाली का नाम लेकर दोसों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा जे दोस्वों अगर आप चैनल को नहीं शर्क्राइब किये हैं तो दोस्वों आपको तभी ये उपाई काम करेंगी जे दोस्वों जो भी लोग इस चैनल से जुड़ेंगे दोस्वों उन्ही के जुनकाल में ये उपाई काम करने वाले हैं तूरों विडियो को ध्यान से ऀपल दूरम आ occasions से जूनेगा जो भी शायो दोर में आulp शुर berries देने वाले जो भी उपाएद wind देने वारे हैं कियोर जूर मेरेश इन्हीं को मिलने वाले हैं उननीगों काम करेगी। जे दोस्वों तो आए दोस्वों वीडियो को प्रार्म करते हैं दोस्वों आप शिवी को बिदा दे कि आप अपने जुनकाल में आपके राशी के जो भी लोग होते हैं दोस्वों बिल्कुल इश्वक्ष इंसान होते हैं दिल के शाप होते हैं काम में बहुत ज़्यादा मन लगा कर कारी करते हैं और जुनकाल में हमेशा सफलताओं को चुना चाते हैं उचायों पर जाना चाते हैं दोस्वों आपके राशी के जितने भी लोग हैं दोस्वों कभी भी किशी कारी को लेकर डरते नहीं दोस्वों किशी से आप लोग इतना शाफ है कि दोस्तों दोस्तों को मुश्यवद में पहुंचाने की तो बहुत दूर की बात है दोस्तों कई बार आपके शामने कोई मुशिवत व्यक्ति में पढ़ा रहता है कोई मुशिवत लेकर आपकी शामने आ जाता है तो दोस्वों उनकी मदद करने के लिए आप अपने आही काम छोड़ देते हैं जियां दोस्वों इस ये नेक दिल के आप इंसान होते हैं लेकर दोस्वों फिर भी लोग आपके पीछे क्यों पढ़ जाते हैं इतने शाफ इतने नेक दिल होने के भावसुत भी लोग आपके हैं पीछे पढ़ते हैं लोग आपके हैं दुश्मन बनते हैं और दुश्मन वो बनते हैं जिन के उपर ज़्यादा बिश्वाज करते हैं दोस्तों सबसे ज़्यादा दुख की बात यही है कि दोस्तों व्यक्ति अपने जुनकाल में बहुत अच्छा कर्म कर रहा है लोगों की मदद कर रहा है लोगों की दुआई ले रहा है लेकिन दोस्तों आप जिन के लिए इतना मेहनत करते हैं जिन को आपने अच्छा बनाने के लिए इतना शारी किये लेकिन दोस्तों आप अंत में देखते हैं कि दोस्तों वही आपका दुश्मन बनते जा रहा है दोस्तों आप शुभी को बता दे कि जो व्यक्ति आपके शाथ रहता है जो व्यक्ति आपके शाथ रहकर आपशे सब कुछ शीके हैं जो लोग दोस्वों आपके शाथ आपके उंगली पकड़कर चलना शीका है जो लोग आपके काम को देखकर दोस्वों अपने काम की शुरुवात के हैं परकार च्ग एंदो उस्फेक आपके जुनकाल में जो लोग आपके लिए कुछ भी नहीं थे लिकिन वो लोग आपके लिए अपगे दुश्मन बनते जा रहे हैं, आकिर दुस्टों इंशव hiç क्यों हो रहा है दोस्तों जदातर लोग एश्य होते हैं कि दोस्तों दूसरी को दुख देख नहीं पाते हैं हमेशा दोस्तों आप लोग शहयोग आती होते हैं यह दोस्तों आप लोग कभी किशी के उपर च्छल नहीं करते हैं लेगें दोस्टों फिर भी लोग दोस्टों आपके उपर इशाच छल करते हैं कि दोस्टों आपको दिल से बुरा लगता है एक परकार्श के हैं तो दोस्टों रूख काम जाती है दोस्टों एशी बातें आप शुबी की जुनकाल में हो रही है जिया दोस्टों आप शुब अब आपशिवी की जुनकाल में ये एशी विद्याय का परियू करे हैं एशी तांतरी किरियाओं का परियू करे हैं जिनसे दोस्तों आपशिवी का घर क्या पुरा परिवारी उजड़ जाएगा लेकिन दोस्तों हम आपशिवी को बताने की अब हम शमी पर आ गए हैं इनके शारे तोड़ हम आपशिवी को बताने वाले हैं इनोंने जो भी जाल आपशिवी की जुनकाल में बिछाए हैं दोसों उन्हें शेभी का तोड़ हम आज की वीडियो में लेकर आए लेकिन दोसों इन्हें तोड़ने के लिए आपको हमारा मदद करना होगा है जे दोसुं इनमें आपको हमारा मदद करना ही होगा, तबी दोसुं हम इनकी बदाओं को, इनकी जो भी शंकट है, जो उन्हें आपके उपर फैका है, दोसुं उन्हें हटा पाएंगे, जे हैं दोसुं, शब्से विल दोसुं आप हमें गर शयूख करना चाहते हैं, अगर आप हमें हमारे शाहतरो को हम आपकी जुनकालों से ह्टा दे तो दोस्तों संयो के रूप नि electric को हमारे लिए कुछ करे कदो दोस्तों हम ये बात आपको दिलस्य किहते हैं की दोस्तों हमने आप श civ Plate कह करें की बहुत कुछ शम्मिंगे दोस्तों ήšी सकती यों योग किया है जो कि दोसों आपके जुनकाल से प्रिशानी चले जाए एशी मंतरों का उपियोग किये हैं और दोसों अंत में हम आप शिवी की जुनकाल में एशी मंतरों को तयार किये हैं जिन से दोसों इस शत्रु का विना शोना निस्जित है दोसों ये चीज होकर रहेगा दूसों उन्हें कोई भी दुनिया की ताकत रोक नहीं शक्ति, जिए दोसों इसलिए आपको भी हमेरा शॕयो करनाई होका, आपका कर्म होगा, दोसों आपने बहुत ज़्यादा कर्म किये हैं, बहुती नेक दिल के आप इंशान हैं, इसलिए दोसों एक नेक कर्म यहांपर भ बुल करेंगे दोस्तों अगे जो भी हम मंत्र आपको बताएंगे वो दोस्तों हमारे दिल शे मंत्र होगा और वे मंत्र आप शिवि लोग कि इन पर यह किंगे दोसों उन्हीं को फल मिलेगा दोसों अगर कोई गुरू आपको कोई मंतर दे रहा है तो दोसों उन्हीं गुरू को प्रशने करने के लिए आपको दान दक्षिना भी देना होता है जी दोसों इसलिए आप शुबी को बता दें कि हमारे लिए आप शुबी का बहुत ज़्यादा आभार रहेगा आप हमारे चैनल के साथ जूड़ जाए इस चैनल को सब्क्राइब कर लें जिया दोस्तों तो दोस्तों अब आपका हम ज़्यादा शमय नहीं लेते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम आप शुवी को बता दे कि आपके जुनकाल को बहतर बनाने के लिए दोस्तों हमने बहुत दिनों शे एशे मंतरों का निरुमान के हैं एशे मंतरों की हमने खोच किया है जिया दोस्तों और आज के इस विडियो में हम आप शुवी के जुनकाल में शारी मंतर देन लेकिन दोस्वों कुछ मैनों शे इन्हों ने आपको एशा तंग कर दिया है कि दोस्वों आपके शारे कारबार रुख गए है घर परिवार आप शिभी का बिल्कूल ही तभाष्या हो गया है दोस्वों आपके जुनकाल में तनी शारी प्रिशान एक शाथ आ रही है कि बीलोग एशे कदम ब STEP-on ना उठाएं दोस्वों यह कदम बिल्कूल का पाते हैं जो लोग दोस्वों मुश्वपत से लड़ नहीं पाते हैं वे यह खारज एक यह कार्थ नहीं करते हैं जो कि दोस्तों शायद किशी ने अभी तक आपके लिए नहीं किया होगा जिया दोस्तों आपको बता दी कि आपके जुनकाल में आपने इतने शारी दोके खाये हैं कि दोस्तों अब आपको किशी पर भरुशा होता ही नहीं है लेकिन दोस्तों अब एक बार शियों आप हम पर भरुशा कीजिएगा और दोस्तों इस वीडियो को आप अंतर तक दिखिएगा दोस्तों अब शियों आपकी जुनकाल की हम एक एक बात शत्य बताने वाले हैं दोस्तों इन पर ध्यान रुखिएगा दोस्वों लोग आपके उपर तांत्रिक किर्याएं क्यों करते हैं आखिर आपको बंधन में क्यों रुपते हैं आपके शरीर को क्यों बांदेते हैं जी हैं दोस्वों आप शिभी को बता दें कि जो लोग शत्रू होते हैं दोस्वों आपके शत्रू पहले नहीं होते हैं दो वह व्यक्ति एतना तरक्य नहीं कर पाता है जितना आप करते है तो वह व्यक्ति आप शुरे जलने लगता है僕 आज षśnie घा रहता था आज यह आज अगी जा रहा है मैं आपकी तरक्य को देकर इंसाच जनने लगता है अव्य हूं दोस्व कुछ दो वो भी मेन्द करता और जब वह परावर्र नहीं कर पाता आप को फीजने कपर्याज करते दोस्व कि जलने लगतें और ए आयश्याकि भावन say deh worship इतना हमस्टित तक किर जाते हैं कि दोस्व वह इंसान आपको कई बार मारने तक भी शोच ली हैं तो दोस्तों इस च्छी बड़ी शी और कौन शी बात हो सकती है अ चोई को साफ शव auster हम ये बात बता दें कि आप बहुत शार ईशी लोग होते हैं जो पूछते हैं कि वह इस तरी का आखरी नाम क्या है आप हमें नाम बता देजिए दोस्तों हम आप शुको विदाते कि हम उनके नाम नहीं बता शकते हैं दोस्तों ये बहुत ही मुश्किल है हम जानते हैं हम जानते हैं बहुत एची द्रेकेशे लेकर दोस्तों आज के इस वीडियो में अगर आपको वह नाम बता देंगे तो दोस्तों आने वा दोसओं हम बहुत दूर शिये बताते हैं दोसुं आम आपको बता विदियो में और यह वीडियो में बता दे कि यह जो इसतरी है जो आपके ऊपर जादू जादू टोना करती है आप से जुजलती है, आपके घर प्रिवार्ट से जुजलती है, दोस्वों इनके नाम का पहला अक्षर क्या है दोस्वों, हम आपको वह भी बता देते ही, दोस्वों ध्यांश रिएगा, दोस्व इश्वारत के नाम का पहला अक्षर शुरू होता है, S, T, Q, R, G, L, N, B, एम बी ओ ए सी डी और एज दोस्वों इनी में शी एक अक्षर है दोस्वों आप थ्यान में रखिएगा एक अक्षर है जो कि आपके लिए आपकी जिवनकाल का शब्शी बड़ा शत्रू है दोस्वों आप इन्षे पहचान जाएए और दोस्वों अगर आप इन्षे भी नहीं पहचान पा रहे हैं इनसे आप पहसानते आपको लगता होगा तियों ये नाम तो बहुत ही है लेकिन दोस्वों हम आपको एक बढ़ी शंकित बता दे कि ये ओरत जो है आपके घर के दाहि दाहिने ये दोस्वों इस बात को ध्यान लखीईगा दोस्वों यापके उपर बहुत ही ज़्याद जनती है जब recur किर्या करने की बहुत शारी शीर करते आपके घर परिवार को बंधर में बांद रखा इश्वरत ने, जी हैं दोस्व, बहुत शारी कारे आपके कारे को भंग कर दिया है, आपके जुनकाल में परिशानियों को एशा छोड़ दिया है, कि दोस्व, आप लोग वोई भी कारे को शोच नहीं पाते हैं, एक शेक नई म शुमश्या आ रहे हैं कि दोस्व वह आप खुद ही जानते हैं दोस्व ये शुमश्या आपकी हीश को बताते भी नहीं है क्योंकि आप जान रहें कि लोग आप शे जल रहें अगर आप इन शुमश्या को ने बताएंगे तो लोग और हशेंगे लोग तो वही चाहते हैं कि आ आपको बंधन तोड़ने के जो इस्तरी ने आपके उपर मंतर मार रखी है तो इस मंतर को तोड़ने के लिए आपको हम बहुत ही महतकुन मंत बताने वाले हैं जी हां दोस्तों इस मंतर को आप बिलकुल यह ध्याशी शुनिएगा बिलकुल ही मन लगा कर दोस्तों बिलकुल य बहरा ही शुनिएगा दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके जोनकाल की वह तोड़ बताने वाले हैं जिन से आपके जोनकाल की हर तोड़ तूड़ जाएगा हर एक मंत्र तूड़ जाएगा दोस्तों बंधन जो होता है जो आपके उपर मंत्र मारती है दोस्तों बंधन साथ इशा होता है वह अच्छी खासी इंकम कर रहे हैं जिसके कारण दोस्तों वापना घर परिवार चलाते हैं अपने जुनकाल में बहुत शारे उंचारियों को छो लेते हैं लेकिन उनके जुनकाल में जो दुश्मन होते हुआ उनके इससे आके बढ़ने से इर्सिया करने लगते हैं और इश्री कारण वो जलते हैं और उसे व्यक्ति के उपर तांत्री किरिया करते हैं और तांत्री किरिया के प्रियोक्षे उस व्यक्ति के पास जितने भी धन होते हैं धनाने की जो भी रास्ते होते हुए उन्हें ही बांध देते हैं उन शारे रास्तों पर रु महिलाओं की जाती है इशा कहा जाता कि दोस्तों जब भी किशी महिलाओं को बच्चा होने को होता है तो दोस्तों कई इस्तरियां अफिर प्रूश भरुशा के भावशे महिला की कौंख में तांत्री किरिया करवा देती है और उन्हें बांद देती है जिसके वज़े से महिला वैर्षाय बंधन। दोस्व वैशाय तो बंधन कई परकार के होते हैं लेकिन दोस्वों वैवशाय बंधन लगाना बहुत ही दुखट गटना है। जब भी विक्ति एक दुस्टरे से जलता है या फिर उसका दूस्वों खाया दन देख नहीं पाता है। जिहां दोसों उसके उपर दूसरों दुसरा व्यक्ति इर्ष्या करने लगता है। इसके इर्ष्या की भावनाशी उसके उपर तांतर किर्याशी उनके शारी व्यशाय की रास्ते बंदवा देता है। दूसों व्यशाय उनके धीरी धीरी नाश होने लगता है। शबी ग्रहक उससे शंतुश नहीं होते हैं और जाते के लिए प्रिशानी खड़ी हो जाती है दोसों चोथा होता है शरीर बंधन जिया दोसों व्यक्ति को बता दें कि जब भी उनके उपर शरीर का बंधन करता है तांतरी क्रिया करवाता है दूसरी के उपर किसे दूसरे व् को भी मन मुताबित अपना कार्य करने सकते हैं दूसर, आपका पूरा शरीर नसवर हो जाता है बिलकूल ही कुछ करने सकते हैं अपना मत्ति के नुशाद दूसर अब वह जो चाहेगा वहось करेगा जी दूसर घर में अच्छे रहें तो अच्छे रहेंगे वह चाहेगा आप इसकारी में अशपल हो जाएं तो दोस्वों आपको कुछ शमज में ही नहीं आएगा एशे होता है शरीट का बंदन जिया दोस्वों जो कि दोस्वों उस ओरत ने आप शिवी किये जुनकाल में किये आपके धन के बंदन में भी उन्हों ने किये दोस्वों एक प्रकारशे कह आप शिवी की जुनकाल में किये हैं जिन के कारण दोस्तों आप शिवी का जवन इतना ज्यादा घ्रशित हो गया है एक प्रखार्षे कहीं इतना ज्यादा पीडित हो गया है कि नाकारत्मक साया आप शिवी की जुनकाल में चलते रहता है जिया दोस्तों तो दोस्तों आप श दोस्तों इसके वारी में आपकी इश्री को भी भूल कर भी मत बताईएगा वरना दोस्तों ये मंत्र आपको काम नहीं करेंगे दोस्तों ये बात हम आपको पहले बता देते हैं और दोस्तों एक बात हम आपको फिर बताते हैं कि चैनल को अगर आप वही तक सब्सक्राइब न बश इनी शर्व बातों को रख कर इस मंत्र को सीदिके हैं तो दोसों आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश कर देजेगा जे दोसों ये विधी आपके जुनकाल में आवशी काम करेंगे तो आई दोसों बात करते हैं पूरी विधी विडियो को बिल्कुली मिश मत कीजिएगा दोसों ध्याश देखिएगा दोसों सबसे पहले आपको मंत्र बता देएं दोसों सबसे पहले आपको खुद को खुलना है इस तरी ने सबसे ज़्यादा जो तोटके किये हैं वो दोसों बिदा दें दोसों यह मंत्र है ध्यांश सुनेगा यह मंत्र इश्परकार है अल खोलू बल खोलू जल खोलू थल खोलू धर्ती आकाश खोलू चलता हुआ योगी खोलू घर वय पार खोलू गद्धी बेठा बनिया खोलू जो इतना ना खुले तो गुरु गोरक नात लाजे मेरा खोला ना खुले तो गुरु मचेंदर ना थलाजे काजवाय पार चले ना चले तो शिव की लटा तुटु भूमी पे परे शब्द शाचा पिंड काचा फुरे मंत्र इश्वर वाचा शत नाम आदेश गुरू का दोस्वों हर परकार की बंधन को खोलने के लिए दोस्वों इश्मंत्र का आपको परियोग करना बहुत जरूरी है जियां दोस्वों दोस्वों आप शिव को विदा दे कि इश्मंत्र का आपको केशे परियोग करना है उश्वीधी के बारे में हम आपको बता रहे हैं दोस्वों हर परकार की बंधन को खोलने के लिए आपको एक दिन का शुनाव करना होगा शनीवार या फिर मंगलवार के दिन रात्तरी दस बजे से शुरू करना है जिए दोस्वों दूसरा मंगलवार की दिन रातीरी दस बजे आशन लगाकर उत्तर दिशाकी और मुख करके बैठ जाए शनिवारे फिर मंगलवार की दिने आप ये किरिया को कर शकते हैं दोसरों ध्यान रहे आप जिस भी जगह आशन लगारा कर बेठते हैं वह जगह एकांत होनी चाहिए एक अगर मन से मंत्र का आपको जाब करना है जिन दिस तो तभी ये मंत्र ज्यादा शक्र करेगा दोसरों आशन पर बेठने के बाद आपको एक रुद्राक्ष की माला लेना है और उस माला से 11 माला जब करना है अगर आप चाहे तो अधिक भी कर सकते हैं उसके पर साथ को गनेश भगवान की पूजा करनी है और गुरु मंत्र की एक माला जाब वश्य करना है अगर आपके पास कोई भी गुरु नहीं है तो दोस्वों भगवान शिव के मंत्र का गुरु है इसलिए उन्हें भी आप गुरु मांशकते हैं यह भी आपके लिए कारगर शिद्ध होंगे साथी दोस्तों व्यक्ति जब भी इश्मंत्र का जाब कर रहा है उस व्यक्ति को उश्य में चोव मुखी दिपक अपने शामने प्रजवलित करके रखना चाहिए उसक उसके परशाद आपका यह मंत्र शिद्ध हो जाएगा जब आपकी शाधना शभल हो जाए तो आकरी दिन आपको मिठाई का भोग लगाना है और उस परशाद में गुलाब के चार फूल चड़ाने हैं जिया दोस्तों उसके परशाद आप इस मंत्र का प्रियोग जिस भी इ लाया गया है आपको तो लाया ही है तो दोस्तों उसका परियोग करकी आप इनका लाब उठाश बाए जर दोसमों इन सबियं और फूंद को खुलने का मंत्र अगर आप परियोग करते हैं तो दोस्तों इस मंत्र के पर्योग शिद कर मिल जाएगा आपके ऊपर आपके शरीट पर जोबीर किया चुड़ करा मिल जाएगा इस मंत्र इत्र अगर कोई वन के उपर घौर تांतरिक और तंतरिक किया है तो दोसों आपको चुड़ने वाला मंत्र है जे दोस्तों और ये जो और आतापके उपर पिछली कश्मिश रे तांत्री किरिया कर रही है ये करी दोस्तों चार-चार तांत्री को कुपला कर आपके उपर यह नोंने तांत्री किरिया किया है तो दोस्तों इस वीडियो में हम जो मंत्र आपको बताए हैं तो दोस्तों इस मंत्र का आपको परियोग करना है जिन दोस्तों और शाथ साथ आप शबी को बता दें कि अगर आप अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों आपको शब्षे पहले इस चैनल से जुड़ना है तब यह आशी बाहर जाना है जिन दोस्तों जो अ अब मंत्रत किये हैं, तो दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके जूड़ जाईएगा, तब दोस्तों इसे मंत्र आप शिवी की जुनकाल में काम करेंगी, तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज के यह वीडियो आप शिवी को बहुत यह पशन आया होगा, हमने जो म सब्सक्राइब करना है, तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए आप शिवी का दिन शुब हो, मंगल मैं हो, आने वाला श्यम्मी आपके लिए भगवान शारीफ खुशियां आप शिवी को दो, दे जो कि आप महंग रहे हैं, धन्याइब